Hello guys, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम Neo-Classical Age के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। हम Metaphysical Poetry को ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Neo-Classical Age 1660 में स्टार्ट हुई और 1798 में एंड हो गई। 1660 से 1798 तक के टाइम पीरियड को Neo-Classical Age कहते हैं। तो अब जानते हैं कि नियो क्लासिकल वर्ड का क्या मीनिंग है। नियो क्लासिकल दो वर्ड से मिलकर बना है, नियो एंड क्लासिकल। नियो का मतलब है नया और क्लासिकल का मतलब है रोमन एंड ग्रीक क्लासिक्स। अब आप सोच रहे होंगे कि रोमन एंड ग्रीक क्लासिक्स क्या है। रोमन एंड ग्रीक क्लासिक्स यानी कि रोम और ग्रीस में लिखे गए लिटरेचर जिसकी बहुत ज़्यादा वैल्यू हो, जिसमें सारी क्वालिटीज़ हों और जिसे हमेशा पढ़ा जाए उसे ही क्लासिक्स कहते हैं। अब बात यह है कि आखिर इसे Neo-Classical Age क्यों कहा जाता है। एक्चुअली Neo-Classical Age का literature Roman and Greek writers के लिखे हुए लिटरेचर से इंस्पायर होकर लिखा गया है। यानी कि Neo-Classical Age के जो राइटर्स थे उन्होंने रोमन एंड ग्रीक राइटर के वर्क्स से इंस्पायर होकर अपने वर्क्स लिखे। इस टाइम पीरियड में क्लासिक्स से इंस्पायर होकर नया लिटरेचर लिखा गया, इसीलिए इसे Neo-Classical Age कहते हैं। Neo-Classical Age के टाइम पीरियड को एनलाइटनमेंट एरा भी कहा जाता है क्योंकि इस टाइम पीरियड में लॉजिक एंड रीज़न पर जोर दिया जाता था। एनलाइटनमेंट यानी कि ज्ञान का उदय होना, नॉलेज का मिलना। Neo-Classical Age को थ्री एजेस में डिवाइड किया गया है। पहला है रेस्टोरेशन पीरियड, सेकंड है ऑगस्टन पीरियड एंड थर्ड है एज ऑफ जॉनसन। चलिए वन बाय वन तीनों को डिस्कस करते हैं। फर्स्ट है रेस्टोरेशन पीरियड। रेस्टोरेशन का मतलब है किसी भी चीज़ का वापस मिलना। रेस्टोरेशन पीरियड को रेस्टोरेशन पीरियड इसलिए बोला जाता है क्योंकि इस पीरियड में किंग चार्ल्स सेकेंड वापस से इंग्लैंड के किंग बन गए थे। किंग चार्ल्स सेकेंड को उनका किंगडम वापस मिल गया था। रेस्टोरेशन पीरियड 1660 में स्टार्ट हुआ और 1700 तक चला था। इस एज में ड्राइडन और मिल्टन ने बहुत ही ज़्यादा मेहनत करी। इन्होंने बहुत ही हाई क्वालिटी की राइटिंग्स लिखी, बहुत ही ग्रैंड एंड इम्प्रेसिव स्टाइल को फॉलो किया। ये अपनी राइटिंग्स में इमेजिनेशन का ज़रा भी यूज़ नहीं करते थे। इनकी राइटिंग्स बिल्कुल भी काल्पनिक नहीं होती थी।
अब आते हैं ऑगस्टन एज पर। ऑगस्टन एज को एज ऑफ पोप भी कहते हैं। पोप इस एज के लीडिंग पोएट थे। ऑगस्टन एज 1700 में स्टार्ट हुई थी और 1750 तक चली थी। लास्ट स्टेज है age of Johnson. Age of Johnson 1798 तक चली थी। जैसे ही लिरिकल बैलेड्स नाम का वर्क पब्लिश हुआ, एज ऑफ जॉनसन ख़त्म हो गया, क्योंकि लिरिकल बैलेड्स के पब्लिश होने से रोमांटिक मूवमेंट स्टार्ट हो गया था। तो गाइस, इन तीनों एजेस को मिलाकर Neo-Classical Age बना। Neo-Classical Age हमें लिटरेचर की अच्छी अंडरस्टैंडिंग देता है। ये वो टाइम पीरियड था जब लोग बहुत कंफर्टेबल हुआ करते थे। कॉफ़ी हाउसेज में लोग मिलते थे, पॉलिटिक्स के बारे में और अदर टॉपिक्स पर डिस्कस किया करते थे। अब देखते हैं Neo-Classical Age की कैरेक्टरिस्टिक्स। पहली कैरेक्टरिस्टिक्स है इमिटेशन ऑफ क्लासिक्स। इमिटेशन यानी कि किसी चीज़ की कॉपी करना। Neo classical writers Greek and Roman classics को कॉपी करते थे। वो ग्रीक एंड रोमन क्लासिक्स को कॉपी करके नई राइटिंग्स लिखते थे, इसीलिए इस पीरियड को Neo-Classical Age कहते हैं। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है concept of man. Neo classical age में मैन का ये कॉन्सेप्ट था कि मैन को बहुत ही लिमिटेड पावरफुल दिखाया गया है। Neo-classical Literature में इंसान के घमंड के ऊपर बहुत सारे सटायर किए गए थे। सटायर ऐसी राइटिंग होती है जिसमें बुरी चीज़ों का मजाक उड़ाया जाता है। नेक्स्ट है रेशनलिज्म। रेशनलिज्म बहुत ही इंपॉर्टेंट फीचर है नियोक्लासिकल पोएट्री का। रेशनलिज्म यानी कि किसी भी चीज़ को लॉजिक के बेसिस पर देखना। नियोक्लासिकल राइटर्स की लर्निंग हमेशा लॉजिक के बेसिस पर होती थी। वो हर चीज़ में लॉजिक ढूंढते थे। Neoclassical poetry logics and reasons पर बेस्ड होती थी। Neo-classical पोएट्री में ऐसे सिचुएशंस दिखाए जाते थे जो रियल लाइफ में एग्जिस्ट करते हैं। ये इमेजिनेशन पर बेस्ड बिल्कुल भी नहीं होती थी। नेक्स्ट है Neo-classical Literature में सबसे ज़्यादा फेमस फॉर्म एसे था। ड्रामा इस एज में ऑलमोस्ट डिक्लाइन हो गया था। इस एज के लिटरेचर बहुत ही ज़्यादा कॉमिक एंड सटायरिक होते थे, मतलब काफ़ी ज़्यादा मज़ेदार लिटरेचर होता था Neo-Classical Age का। Neo-Classical Age के राइटर्स ने नए नए वर्ड्स इन्वेंट करना स्टार्ट किए और वोकेबलरी और ग्रामर को डेवलप किया। Neo-Classical Age के प्लेज सिंगल प्लॉट के होते थे और इनमें स्ट्रिक्टली टाइम और प्लेस का ध्यान दिया जाता था। नेक्स्ट है स्कॉलरली एल्यूजन्स। स्कॉलरली यानी कि बहुत ज़्यादा नॉलेज किसी भी एकेडमिक सब्जेक्ट की, या ये कह सकते हैं कि एजुकेशनल या प्रोफेशनल।
एल्यूजन यानी कि किसी पर्सन, इवेंट या किसी चीज़ के बारे में इनडायरेक्टली बताना। सो गाइज, स्कॉलरली एल्यूजन यानी कि बहुत ही प्रोफेशनली या बहुत ही एजुकेशनल तरीके से किसी पर्सन, इवेंट या किसी चीज़ के बारे में इनडायरेक्टली बताना। नियोक्लासिकल पोएट्स हमेशा अपने वर्क में स्कॉलरली एल्यूजन्स का यूज़ करते थे, क्योंकि नियोक्लासिकल पोएट्स बहुत ही हाईली एजुकेटेड थे और वो हर फील्ड के सब्जेक्ट में बहुत नॉलेजेबल होते थे। उन्हें religious, biblical and classical literature की बहुत अच्छी नॉलेज थी। रिलीजियस यानी कि धार्मिक, बिब्लिकल यानी कि बाइबल से रिलेटेड, एंड क्लासिकल लिटरेचर का मतलब है ऐसा लिटरेचर जो बहुत ही ज़्यादा वैल्यूएबल हो, जिसकी वैल्यू कभी कम ना हो। स्कॉलरली एल्यूजन्स बहुत ही हेल्पफुल होते हैं रीडर्स के लिए। स्कॉलरली एल्यूजन से राइटर जिस भी पर्सन, इवेंट या चीज़ के बारे में रीडर को बताता है वो उसे ईज़िली समझ आ जाता है। यही रीज़न है कि इनकी पोइट्री बहुत सारे एल्यूजन से भरी होती थी। नेक्स्ट कैरेक्टरिस्टिक्स है डायडेक्टिसिज्म। डायडेक्टिसिज्म यानी कि ऐसा लिटरेचर का वर्क जिसमें रीडर को कुछ ना कुछ सिखाया जाए, कुछ मोरल वैल्यूज सिखाई जाएं। नियोक्लासिकल पोइट्स ने हमेशा अपनी पोइट्री में मोरालिटी को ऐड करने की कोशिश करी है। नियोक्लासिकल पोइट्स अपनी पोइट्री के थ्रू ह्यूमैनिटी की प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने की कोशिश करते थे। नेक्स्ट है रियलिज्म। नियोक्लासिकल पोइट्स दूसरे पोइट्स की तरह इमेजिनेशन में नहीं जीते थे, बल्कि नियोक्लासिकल पोइट्स बहुत ही रियलिस्ट थे और वो अपनी पोइट्री में सोसाइटी की रियलिटी को दिखाते थे। नियोक्लासिकल पोइट्स इमेजिनेशन को अपनी पोइट्री में अवॉइड करते थे। सो गाइज, हम Neo-Classical Age को अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं। एक बार फिर से शॉर्ट में रिवाइज कर लेते हैं। Neo-Classical Age एक ऐसा टाइम पीरियड है जिसमें ग्रीक एंड रोम के लिटरेचर के पैटर्न को फॉलो किया गया। आई होप गाइज आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल होगी और अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.